Good morning ताज महल भारतिय सहेव आगरा में युम्ना नदी के दक्सिन तटपर एक आती दांत स्पेद संग्मर्मर का मकबरा है इसे 1632 में मुगल समराट शाह जहां दवारा अपनी पसंदीदा पतनी मुम्ताज महल की मकबरे के लिए शुरू किये पैता मकबरा 17 हेक्टेयर प्रीशर का केंदर विंदू है जिसमें एक मस्चीद और एक गेस्ट हाउस सामिल है और इसे तीम तरफ एक अनियंतरित दिवार से गिरा उपचारी खुद्धन में स्ताफित किया गया है मकबरे का निर्मान अनियवारिय रूम में 1643 में पूरा गिया गया था लेकिन प्री योजनाओं के अन्य चर्णों में काम दस वर्तों तक जारी रहा माना जाता है कि ताज महल कॉंपलेक्स 1653 में लगबाग 32 मिलियन रुपे के अनुमानी लाकत से बढ़े हुआ जो 2015 में लगबाग 52.8 बिलियन रुपे बढ़ते हैं निर्मान प्रियोजनाओं ने समराट उस्ताज एहमद लाहोई के लिए अदालत के वास्तुकार के नित्तरतों में आर्कीट्रेक्ट के वोर्ड के मारक दर्शन में लगबाग 30,000 कार्यगरों ने रोजग काम किया था ताज महल को 1923 में यूनिस्को की विशव विरास्त सतल के रूप में नामित किया गया था भारत में मुशलिम कला का गहना और दुनिया की विरास्त की सार भोमिक परशासनिक करतियों में से एक है इसे कई लोगों ने मुगल वास्तु कला का स्वर्वत उधार्ण बताया है ताज महल सालाना 78 मिलेन आगुन्तो को विजिटर यहां आते हैं 2007 में इसे विशव के लिए 7 आश्चरिय पहना का विजिता गोशित किया है ताज महल टूर के लिए बाई कार बाई रोड बाई ट्रेन बाई फ्लाइट आप जा सकते हैं रोड अच्छे बने हुए हैं एरपोर्ट आगरा के अंदर है होटल अच्छे बने हुए हैं 5 स्टार, 4 स्टार, 3 स्टार कैसे भी आप दे सकते हैं आपको मेरा ये ताज महल के बारे में कैसे हैं